chandigarh police की क्राइम ब्रांच ने दो लोगों को गिरफ्तार किया है जिनके पास से ड्रग्स और पिस्टल रिकवर की गई है। chandigarh police की क्राइम ब्रांच को ये सफलता मिली है। पमेश और हरजिंदर बताए जा रहे हैं जो chandigarh के रहने वाले हैं। एक टिप ऑफ थी chandigarh police को, जिसके बाद इन लोगों को काबू किया गया है। हालांकि इनसे पूछताछ में कई चीजों का खुलासा हो रहा है कि ये कहां कहां पर जो सप्लाई करते थे। अभी तक की जानकारी के मुताबिक राजन भट्टी का नाम सामने आ रहा है, जिसको दो दिन पहले ही punjab police की एसएसओसी ने गिरफ्तार किया था। वही इनको देता था और उनके ही उसको देने के बाद ये लोग आगे सप्लाई कर रहे थे। हालांकि पुलिस लगातार इसमें इन्वेस्टिगेशन कर रही है। chandigarh में ट्राई सिटी में जहां जहां इनके लिंक थे, कहां कहां ये सप्लाई करते थे, चाहे वो कॉलेजेस हों, चाहे वो यूथ को किस तरह से ये अपने जाल में फंसा रहे थे, सभी चीजों को लेकर लगातार पुलिस इसमें इन्वेस्टिगेशन कर रही है। और राजन भट्टी का खास तौर पे नाम सामने आ रहा है कि राजन भट्टी जो कि लंडा का भी साथी है, उसके साथ इनके किस तरह के रिलेशन थे, इसको लेकर भी पूछताछ की जा रही है, क्योंकि राजन भट्टी से भी पूछताछ में कई खुलासे हो रहे हैं। chandigarh police भी अब राजन भट्टी को यहां पर प्रोडक्शन वारंट पर लेकर लगातार पूछताछ करेगी, क्योंकि इनकी पूछताछ में कई चीजें सामने आई हैं कि ये ड्रग सप्लाई करते थे, कहां कहां सप्लाई करते थे, राजन भट्टी इनको देता था, कहां से लाते थे, पिस्टल कहां से आई, इन सब चीजों को लेकर लगातार पुलिस इसमें इन्वेस्टिगेशन करने में जुट गई है और कई बड़े खुलासे इसमें सामने आ रहे हैं। इन्वेस्टिगेशन में कई चीजों को लेकर खुलासे सामने आ रहे हैं। chandigarh से कैमरामैन राजेंद्र कुमार के साथ मनोज राठी, News18 Punjab.